हेलो गाइज देजन नाउलित महान देपर्टमेंट अप अपड़न टोड़े वी आज लिए तो डिस्कॉस आप इंसेक्ट पेश्ट ऑप गैसे अपना ही चीज वाएज ते पर ले वह बात करेंगे गाईज सबस्पेर हम बात कर लेते हैं इंसेक्त पेस्टrine के बारे में तो केस्टर हमको यह पता हूं चीजिए केष्टर होता है क्या चीज़ मेसे केष्टर Is a कह सबुराइक और यह और गाल जाता है इसके तेल का उपयोग बहुत सारी चीजिदों में किया जाता है इसkim के साथ साथ wax बनाने के लिए कुछ medicines में भी इसका यूज किया जाता है गाइस कैस्टर जो है बहुत सारे इंसेक्ट पेश्ट के द्वारा affected होता है बहुत सारे इंसेक्ट पेश्ट इस पर अटेक करते हैं जिनमें से आज हम कुछ इन मेजर इंसेक्ट इंसेक्ट होते हैं मिडियम साइज इसमोब होते हैंRM सेडिन 오른ी लाइन्स में घाट फटे छो इसमें पीतला पंक सफ़ेद करका होता है जिसमें ब्लैक कलर के पैचस बने होते हैं यह जो इंसेक्ट होता है यह पॉलिफेगस होता है हर प्रकार के वेश्टिशन पर फीड करता है टॉमेटो पोटेटो रोज चैस्टर प्रोमगेनेटी ट्राइडेक्स यूफोर्विया आटेक करते हैं यह जो इंसेक्स होते हैं इनके एडल्ट फिमल जाहे अपने पूरी जीवन काल में 400-500 अंडे देते हैं यह पत्तियों पे अलग-अलग यह स्कुर्ट अंडे देते हैं और कहीं पर अंडे दे सकते हैं इनका कोई इस्पीसिफिक एक लेइंग साइट नहीं होता लारवी जो है semi looper होता है जो कि movement करने में loop की formation करता है इनका एक period 3-4 दिन का होता है और इनका जो larvae होता है ये green color या फिर brown color का हो सकता है fully grown larvae जो होता है maximum 6 cm तक grow हो सकता है इनके जो larvae होते हैं यही damage करते हैं हर प्रकार की vegetation को हर चीज़ को यही damage करते है larvae will come a flag with color of the crop canopy यह जो है अलग-अलग crop में larvae का color अलग-अलग हो जाता है pattern जो है 3rd और 4th इंस्टार larvae में अलग-अलग दिखाई देते हैं जो है अलग-अलग जो crop में same insect अगर अलग-अलग crop में लगते हैं तो उनमे variations देखने को मिल सकते हैं लेकिन यह variations 3rd और 4th इंस्टार larvae के बाद ही देखने को मिल सकता है इनका larval stage जो होता है वो 20-25 दिन में खत्म हो जाते हैं यह जो insect होते हैं इनका total life cycle level 45-60 days में complete होते हैं 25 days तक larvae feed करने के बाद यह leaf के lower surface पे या फिर soil में लीप के lower surface पे या फिर soil में या फिर गिरी हुई पत्तियों पे प्यूपेशन में चले जाते हैं इनका pupil period जो है 10-25 दिन का हो सकता है और यह जो insect होते हैं इनका total life cycle लगभग 60 दिन में complete हो जाते हैं 35-60 दिन में इनका total life cycle complete हो जाते हैं यह जो insect होते हैं फर्स्ट इंस्टार लार्वी फर्स्ट इंस्टार जो निबल होता है फर्स्ट इंस्टार लार्वी यह पत्तियों को स्क्रैब करके खाना इस्टार्ट करते हैं इंस्टार नेवल on the leaf and second star make byth hole on the layerほ let the फंस्ट इंटार मिया होता है वह पत्तियों को it's cred करके खाते हैं or second in style dynasty होते हैं उन को फिर अचरना पत्तियों काच के खाना hole करना इसटार्ट करते हैं लेटन सथार्फ विल एड़ी डोई कॉम्प्रिसलीं ञबनियों ऑफेस्ट की तरह में कुरार दो नहीं थॉड़ते यह पूरे पत्त्यों को यह छोड़ते यह wyuhas काफी serious paste के रूप में होता है, इनका जो adult होते हैं, वो citrus plant के citrus के fruit से उसका fruit शेप को सक करते हैं, citrus fruit से उसका juice सक करते हैं, ये लारवी stage में ये हर प्रकार के crop को damage कर सकते हैं, saver stage में ये capsule को बूर करते हैं, caster के capsule को affect करते हैं, साथ साथ में अन्य vegetation just like tomato के fruit को भी damage करते हैं, और brinjal ये cabbage etc. plants को भी damage करते हैं, इनके management के लिए हमको hand picking करना चाहिए, सबस्पहले ये काफी बड़े size के लारवी होते हैं, तो उनको हम assigns से hand picking करके उनको उमार सकते हैं, provide bird purchasing, bird purchase का हमको use करना चाहिए, क्योंकि insects काफे बड़े size के होते हैं, तो bird purchase के दवारा हम birds को accursist कर सकते हैं, और birds इनको आसाई से ढूंड के खा लेतने हैं, बाल जीकल कंट्रोल में हम hymenopteran जो parasitoids हैं, just like trichogramma और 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 भी कुछ parasites होते हैं, parasitoids होते हैं, larval parasitoids जिनका हम use कर सकते हैं, chemical control में हम methylparathyon का use कर सकते हैं, next insect is caster capsule borer, caster capsule borer order labdoptera family paralytic के सिदे से होते हैं, यह जो है caster के regular paste हैं, जो की caster में हमेशा attack करते ही हैं, यह जो insect होते हैं, caster capsule borer यह भी polyphagus paste होते हैं, जो की हर प्रकार के vegetation को खा सकते हैं, caster के अलावा, cardamom, sorghum, mango, ginger, guava, peach, jackfruit, tomato, etc. प्लांट को यह damage करते हैं, caster और cardamom में हम इनको shoot and capsule borer के नाम से जानते हैं, similarly to fruit sucking moth, it has sectorial proboscis piercing juice, यह जो है fruit sucking moth, that means caster semiloper के तरह इनके moth में भी sectorial type proboscis पाए जाते हैं, जो की fruit से, उनके juice हैं, उनको suck करके fruit को भी नुकसान पहुचा सकते हैं, यह जो insects होते हैं, इनके adult medium side होते हैं, जो की brightly yellow color के होते हैं, जिनमें orange color के patches दिखाई देते हैं, साथ में black color के e-sports भी होते हैं, इनका life cycle लगभग 30-45 दिन में complete हो जाता है, यह जो insects होते हैं, यह group में अंडे देते हैं, in portions या फिर birds के उपर, flower birds के उपर में, यह insects 6-7 के group में अंडे देते हैं, जिनका 1 period लगभग 3-6 दिन में complete हो जाता है, 3-6 दिन के पस्चाथ में एक से newly hedge larvae होते हैं और feed करना इस्टार्ट करते हैं, newly hedge larvae firstly leaves को scrap करके खाते हैं, जिनमें 5 इंस्टार complete होने तक यह leaf को ही feed करते हैं, यह जो insects होते हैं, इनका larvae फिर यह 12-15 दिन में complete हो जाता है, और 15 दिन के पस्चाथ यह pupation में चले जाते हैं, pupa जो है stem के अंदर या फिर stem के उपर ही silicon cocoon बनाते हैं, जो की 6-7 दिन में complete हो जाते हैं, adult जो है लगों की 10 दिन तक जिन्दर रहते हैं, इस प्रकार से इनकी life cycle 30-30 दिन में complete हो जाते हैं, इनके nature of damage के अगर बात करें तो newly hedge larvae fits on greenest color capsule, यह जो insects होते हैं, newly hedge larvae होते हैं, यह पत्तियों को scrap करके खाते हैं, या फिर green color के जो capsule होते हैं, उनको खाना start करते हैं, बाद में धीरे से capsule को बूर करके enter कर जाते हैं और अंदर से उन्हें खोकला कर देते हैं, इनके द्वारा केश्टर के production में लग भग 70% तक का loss हो सकता है, इनके management के लिए हमको ऐसे varieties का यूज करने चीज़ जो इनके प्रती tolerance हो, mechanical collection भी कर सकते हैं, hand picking क्योंकि यह जो insects होते हैं, group में अंडे देते हैं और इनके larvae group में hedge होते हैं, chemical control में हम इनके लिए methyl parathyon या फिर methyl dematon का भी यूज कर सकते हैं, next insect is caster hairy caterpillar, caster hairy caterpillar जो है और लेबड़ आप टेरा फैमली लाइवन ट्रीडी के members होते हैं, hairy caterpillar जो होते हैं इनके larval stage में इनके larvae को उपर पूरी body को उपर hair like structures होते हैं, यह इनका पूरी body hair से धके होए होते हैं, adult mode जो है cluster में leaf के निश्ली सतह पे अंडे देते हैं, जिनका hatching लगभग 3-4 दिन में हो जाते हैं, mostly इनके winter के समय इनके अंडे का hatching एक सपता तक में हो पाते हैं, इनका larval stage 3 सपता का होता है जबकि pupal stage एक हपते में complete हो जाता है, यह जो insects होते हैं इनका total life cycle लगभग 45-60 दिन में complete हो जाते हैं, इनके nature of damage की बात करें तो castor hairy caterpillar जो होते हैं, यह leaf feeding insects हैं जो कि पत्तियों को खा के पत्तियों को नुकसान करते हैं, नुली हेज लारवी पत्तियों को scrap करके खाते हैं, लेटर यह पत्तियों में hole करते हैं, 2nd और 3rd इंस्टार लारवी जो हैं पत्तियों में hole बनाके खाते हैं, बाद में यह पूरी पत्तियों को defoliate कर देते हैं, इनके management के लिए हम मेथाइल पारत्यान या फिर मेथाइल देमेटॉन का यूज कर सकते हैं, next insect is castor sludge caterpillar, castor sludge caterpillar is also a hairy caterpillar, जो कि फेमली लेमसोडी लेमसोडी और लेप्रिडोप्टेरा के members हैं, adult मेडियम साइड होते हैं जो कि greenish brown color के हो सकते हैं, इनके color में variations होते हैं, अलग-अलग crop में इनका जो variation हैं अलग-अलग हो जाता है, environment or ecosystem के according यह जो insects हैं बहुत ज्यादा develop हो जाते हैं, इसलिए इनमें variations इतना जाद देखने को मिल सकता हैं, इनके जो insects हैं polyphagus होते हैं, caster के अलावा, cocoa, pomegranate, mango, wood apple, etc. पर यह attack करते हैं, mostly जो sludge caterpillars होते हैं forest land में दिखाई देते हैं, but cultivable land में यह जो insects हैं attack कर सकते हैं, इनका जो अंडा है, egg are laid in group and covered with hairs and each group contains 20-30 eggs on the under surface of the leaves, इनका जो एक period होता है वो 6-7 दिन में complete हो जाता है, और जो newly hedge larvae होते हैं यह पत्तियों को पत्तियों पे feed करते हैं, पत्तियों के mid rip पे तथा उसके जो veins होते हैं पत्तियों के veins उनहीं पे इंसेक्ट feed करते हैं, इनका लारवाल period लगभग 40-45 दिन का होता है और total life cycle जो इस इंसेक्ट के total life cycle है लगभग 60-70 days में complete हो पाते हैं, इनका प्यूपेशन है लगभग 10 दिन तक होता है, 10 दिन तक प्यूपा यह पत्तियों के निचली सता पे यह stem पे बने रहते हैं, यह जो इंसेक्ट होते हैं यह silken cocoon बनाते हैं, लारवी पत्तियों के mid rip को छोड़के बाकी पूरे veins को खा जाते हैं, अब बात करते हैं insect paste of linseed के बारे में, लिंसेट के कौन कौन से insect paste हैं, हम इसे बात करते हैं गाल फ्लाई की, गाल फ्लाई यह भी polyphagus paste है, मेन जो host है वह है लिंसेट, यह जो इंसेक्ट है यह लिंसेट का major paste होता है, जो कि लिंशीट के बर्ष पे अपने अंडे छोड़ता है जिससे निवली हैज जो लारवी होते हैं, मेगट होते हैं, वो फीट करने लगते हैं, एंटर करके और वहां पे गाल बनाते हैं, जिसके अंदर दो से तीन लारवी मिल जाते हैं, इनका डिस्टुरिशन के बात करें तो यह आंत्रप्रदेश, मद्रप्रदेश, बिहार, उत्रप्रदेश, देलही, पंजाब, छत्तिसगर, हर्याना, etc. जो इस्टेर से वहाँ पाया जाते हैं यह जो adult of the galmich is a small orange fly, यह जो है मच्छर के समान दिखाए देने वाले fly होते हैं जो adult female होते हैं अपने पूरे जीवन काल में 29 से 103 तक अंडे दे सकते हैं, transparent egg होता है जो की flowers bird के उपर 8 से 10 की group में देते हैं, इनका जो egg period है लगवक 3 से 5 दिन में complete हो जाते हैं mostly यह जो insects होते हैं इनका जो एक होता है तीन से 5 दिन में hedge हो जाता है, newly hedge larvae जो है वो flower birds पे enter करके उनको गाल बना देता है Just after emergence the larvae are transparent with a yellow patch on the abdomen, they pass through 4 instar in 4 to 10 days लगवक 10 दिन में, इन में 4 instar complete होता है and when full grown become deep pink and weather about 2 mm in length The full grown maggot drop to the ground, prepare a cocoon and pupit on the soil जो insect होते हैं इनका pupition soil में होता है और इनकी control के लिए हमें summer plowing करना काफी कारगर हो सकता है Nature of damage के बात का है, तो maggot जो है फिड, floral bud के अंदर feed करता है मैंने पहले ही बताया जैसकी flower bud पे इन्सेक्स का maggot feed करता है Magot feed inside the floral bud leading to formation of gall-like structure which do not develop in the flower capsule The affected birds weather and drop Management के लिए हमें summer plowing deep summer plowing करना चाहिए Plus infected जो गाल होते हैं उसको हम cut करके हमें destroy कर देना चाहिए साथ में हमें name formulation का as a direct formulation का spray करना चाहिए Guys आज के लिए बसिता है, thank you ंदे़ लिए